Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 22 अप्रैल 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली जो हेडलाइन ली गई है वो है कि ऑक्सीजन आपूर्ति रुकने से 24 कोरोना मरीजों की सांसें रुक गई हैं और ये घटना हुई है मुंबई में, मुंबई के नासिक के अस्पताल में। ऑक्सीजन की कमी से जूझ रहे महाराष्ट्र में बुधवार को भयावह हादसा हो गया। नासिक महानगर महानगर पालिका द्वारा संचालित डॉक्टर जाकिर हुसैन अस्पताल के ऑक्सीजन टैंक से लीकेज होने पर मरीजों को ऑक्सीजन की आपूर्ति कुछ समय के लिए रोक दी गई। इसके कारण वेंटिलेटर के सहारे चल रहे 24 कोरोना मरीजों को मृत्यु हो गई। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के कार्यालय की ओर से जारी बयान में मृतकों के स्वजनों को पाँच पाँच लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की गई है। साथ ही दुर्घटना की उच्च स्तरीय जांच करने की भी आदेश दिए गए हैं। और इसमें जो कल एक मीटिंग थी महाराष्ट्र में लॉकडाउन को लेकर, क्योंकि जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उनके मंत्रियों ने पंद्रह दिन के लॉकडाउन का इसमें सुझाव दिया था, लेकिन उद्धव ठाकरे ने लॉकडाउन तो नहीं लगाया, लेकिन नई सख्तियां इसमें लागू कर दी हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि कोवैक्सीन के तीसरे ट्रायल ने उम्मीदें बढ़ा दी हैं। संकट की घड़ी में उम्मीद की एक किरण भी काफ़ी आस बांधती है। इसी तरह की आस कोरोना महामारी की रोकथाम में इस्तेमाल होने वाली वैक्सीन कोवैक्सीन के तीसरे ट्रायल की रिपोर्ट से मिली है। भारत बायोटेक और भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने कोवैक्सीन के तीसरे ट्रायल की रिपोर्ट बुधवार को जारी की है। इसमें बताया गया है कि इसका क्लिनिकल प्रभाव तो अठहत्तर फीसदी है, लेकिन कोविड को खतरनाक रूप लेने से रोकने में यह सौ फीसदी कारगर है। यानी कोविड संक्रमण के शुरुआती या सीमित दौर में यह अठहत्तर फीसदी तक कारगर है। लेकिन इस वैक्सीन के सहारे डोज लेने वाले कोरोना की गंभीर चपेट में नहीं आते हैं, उनकी मौत नहीं होती है। यही नहीं, अस्पताल में भी भर्ती होने की नौबत नहीं आती है। नेक्स्ट है कि सात दिन में सत्रह लाख से ज़्यादा कोरोना संक्रमित। भारत में कोरोना वायरस जल्दी जल्दी रूप बदल रहा है और ज़्यादा लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है। संक्रमण के प्रसार में तेजी का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि पिछले सात दिनों में ही सत्रह लाख से ज़्यादा संक्रमित बढ़ गए हैं, जबकि उससे पहले हफ्ते में दस लाख से ज़्यादा मामले बढ़े थे। नए मामलों में वृद्धि बासठ फीसदी है। पिछले एक सप्ताह में रोजाना दो लाख से ज़्यादा नए मामले मिल रहे हैं। बीते चौबीस घंटे के दौरान सबसे ज़्यादा करीब तीन लाख नए केस सामने आए हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि वायुसेना प्रमुख ने फ्रांस से रवाना किए चार राफेल। चार राफेल युद्ध विमानों की पांचवीं खेप फ्रांस से भारत के लिए रवाना कर दी गई है। वायुसेना के प्रमुख आर के एस भदौरिया ने इन विमानों को हरी झंडी दिखाकर फ्रांस के मेरिग्नेक बारडॉक्स एयरबेस से रवाना कर दिया है। अधिकारियों ने बुधवार को बताया कि राफेल युद्धक विमानों की इस पांचवीं खेप के भारत पहुंचते ही भारतीय वायुसेना के पास कुल 18 राफेल विमान हो जाएंगे। इससे भारतीय वायुसेना के पास राफेल विमानों की एक स्क्वाड्रन पूरी हो जाएगी। 18 विमानों की पहली स्क्वाड्रन को अंबाला एयरबेस पर तैनात किया गया है, जबकि दूसरी स्क्वाड्रन यानी कि अन्य 18 राफेल विमानों को पश्चिम बंगाल के हाशीमारा एयरबेस पर तैनात किया जाना है। नेक्स्ट न्यूज़, एक चीन की तरफ से स्टेटमेंट आया है कि जो सीमा विवाद है उसको उचित स्थान दे भारत। चीन ने बुधवार को भारत से अनुरोध किया है कि वह सीमा विवाद को उचित स्थान दे और द्विपक्षीय संबंधों के दीर्घकालिक विकास के लिए समान प्रयास करे। चीन ने कहा है कि यह वास्तविक नियंत्रण रेखा पर शांति और स्थायित्व बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध है। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनविन ने अपनी मीडिया ब्रीफिंग में यह बात कही है, लेकिन उन्होंने भारत के उस बयान पर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की कि शांति बनाए रखने के लिए दोनों देशों और नेताओं के बीच बनी सहमति की अनदेखी नहीं की जा सकती। चीन में भारत के राजदूत विक्रम मिस्री ने कहा कि हाल ही में यह बात कही गई थी। मिस्री की टिप्पणी से जुड़े एक सवाल के जवाब में वांग ने कहा कि चीन की उम्मीद है कि चीन भारत रिश्तों के दीर्घकालीन विकास का समग्र हितों को ध्यान में रखते हुए भारतीय पक्ष मिलकर काम करेंगे। सीमावर्ती इलाकों में खत्म हुए गतिरोध की स्थिति को कायम रखेंगे। ठोस कदमों के जरिए सीमावर्ती इलाकों में शांति और सद्भावना बनाए रखेंगे और चीन भारत संबंधों को दृढ़ एवं स्थिर विकास के मार्ग पर लाएंगे। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है अदालतों पर अनावश्यक आक्षेप, और ये आर्टिकल लिखा है लोकतांत्रिक विषयों के विशेषज्ञ ए सूर्य प्रकाश द्वारा। हाल के दौर में न्यायपालिका हमलों के केंद्र में रही है और आरोपों की आड़ में हमला करने वालों का दावा है कि अब यह संस्था स्वतंत्र एवं भरोसेमंद नहीं रहा, जबकि वास्तविकता यही है कि न्यायपालिका ने नागरिकों की स्वतंत्रता और संवैधानिक अधिकारों की रक्षा की है। ऐसा नहीं है कि न्यायपालिका की निष्पक्षता पर अभी सवाल उठे हों। ऐसे प्रश्न स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही उठ रहे हैं। केवल भारत ही नहीं, दूसरे लोकतंत्र में भी यही बात आम है। अमेरिका का ही उदाहरण लें, जहां डेमोक्रेटिक पार्टी द्वारा अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने संबंधी एक पहल की गई है। इसके पीछे डेमोक्रेट्स की यह दलील है कि सुप्रीम कोर्ट ने रिपब्लिकन्स की भरमार है। ऐसे में उन्होंने अमेरिकी संसद में एक विधेयक पेश किया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की संख्या नौ से बढ़ाकर तेरह करने का प्रस्ताव किया गया है। संघीय सरकार द्वारा इस पर एक आयोग की नियुक्ति करने के बारे में विचार कर रही है, पर क्या इसमें मौजूदा अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट संदिग्ध हो जाता है?
सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही नहीं, हाई कोर्ट भी इस मामले में बहुत मुखर है। इस लिहाज से इलाहाबाद हाई कोर्ट के कुछ हालिया फैसलों का उल्लेख समीचीन होगा। गत वर्ष दिसंबर में इस हाई कोर्ट ने यशवंत सिंह नाम के एक व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर को खारिज कर दिया था। यशवंत सिंह ने एक ट्वीट में लिखा था कि योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के बाद उत्तर प्रदेश की कानून एवं व्यवस्था बहुत बिगड़ गई है और यहाँ जंगल राज कायम हो गया है। इस ट्वीट को आधार मानकर उनके खिलाफ मानहानि और सूचना प्रौद्योगिकी कानून के तहत एफआईआर दर्ज की गई। अदालत ने अनुच्छेद 19 के आधार पर मामले को खारिज करते हुए कहा कि कानून व्यवस्था को लेकर सहमति व्यक्त करना हो हमारे जैसे संवैधानिक एवं उदार लोकतंत्र की धाती है। बीते दिनों एक समाचार पत्र ने उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के दुरुपयोग की पड़ताल की। खबर के अनुसार इलाहाबाद हाई कोर्ट के समक्ष बंदी प्रतिरक्षण की जो 120 याचिका दायर ही दायर हुई हैं, उनमें से चौरानवे को अदालत ने खारिज कर बंदियों की रिहाई के आदेश दिए हैं। यही नहीं, कहा जा सकता है कि न्यायपालिका कमियों से मुक्त है। निसंदेह कुछ गड़बड़ियां हैं, लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि संविधान ने कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के मध्य शक्ति का स्पष्ट पृथक्करण किया है। इसके चलते लोकतंत्र का कोई अंग समूचे तंत्र को भंग नहीं कर सकता। वैसे भी यदि अस्पताल की अवधि को छोड़ दिया जाए, सॉरी आपातकाल की अवधि को छोड़ दिया जाए तो न्यायपालिका में सदैव नागरिक अधिकारों का संरक्षण ही किया जाता है। नेक्स्ट है पृथ्वी को सहेजने का अंतिम अवसर। इस बार पृथ्वी दिवस पर का विषय हमारी पृथ्वी का जीर्णोद्धार और प्रत्येक व्यक्ति के पर्यावरण पर प्रभाव को कम करने पर केंद्रित है। सवाल है कि यह पृथ्वी किसकी है, केवल मनुष्य की या समस्त जीव जंतुओं की? वास्तव में इस पृथ्वी पर जितना इंसानों का हक है उतना ही अन्य प्रजातियों का भी है। यह अलग बात है कि वे बेजुबान हैं और उनके लिए संविधान नहीं बना सकते। मनुष्य और अन्य जीव जंतु की को जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। पेड़ पौधे हमें यह जीवनदायिनी ऑक्सीजन देते हैं। बदले में हमें पेड़ पौधे को कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। बिना पेड़ पौधों के तो हमें जीवन भोजन भी नहीं मिल सकता। इसलिए हमारी संस्कृति में सदैव वृक्षों और पशु पक्षियों की पूजा की गई है। दुख की बात यह है कि हम मनुष्यों की बेलगाम गतिविधियों का प्रभाव धरती की अन्य सभी प्रजातियों पर पड़ रहा है। वर्तमान में विभिन्न प्रजातियों के विलुप्तीकरण की गति सामान्य से दस गुना अधिक है। बीते 25 दिनों में आठ हजार चार सौ बासठ प्रजातियां विलुप्त हो गई हैं, जिसमें पशु, पक्षी, वृक्ष आदि सभी सम्मिलित हैं। गिद्ध करीब करीब गायब हो गए हैं। अब विश्व गौरैया दिवस मनाने की नौबत आ गई है। इसके अलावा 4415 प्रजातियां अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड सूची में है। हर दूसरे दिन समाचार पत्रों में एक खबर सुर्खियों में होती है कि आज गर्मी ने इतने वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ा। इस वर्ष फरवरी में दिल्ली में सामान्य तापमान से 4.3 डिग्री सेंटीग्रेड अधिक तापमान था, जो 1901 के बाद अधिकतम था। इन दिनों कुछ जगहों पर आकाश से भी आग बरस रही है। जब सूर्य का तापमान नहीं बढ़ता तो फिर यह स्थिति क्यों? आज ग्लेशियर डरावनी गति से पिघल रहा है। इसमें समुद्रों का जल स्तर तेजी से बढ़ रहा है। दुनिया में अट्ठारह सॉरी अस्सी करोड़ लोग समुद्र से 100 किलोमीटर की दूरी पर रहते हैं। इनके विस्थापन का खतरा बढ़ गया है। हालांकि सरकारी नीतियों के तहत सौर ऊर्जा पर बहुत अच्छा काम हुआ है। आधुनिक इंजन के ऐसे वाहन भी आ रहे हैं जिसमें कम कार्बन उत्सर्जन होता है। ऐसे फ्रिज, एसी भी बन रहे हैं जिसमें क्लोरो फ्लोरो कार्बन यानी सी एफ सी का दुष्प्रभाव कम हो, लेकिन पृथ्वी के जीर्णोद्धार के लिए इतना ही पर्याप्त नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर पर सरकारों द्वारा केवल योजनाएं बनाने, सिर्फ संकल्प लेने या हस्ताक्षर अभियान चलाने या एक दिवसीय कार्यक्रम के आयोजन से भी आगे जाकर काफ़ी कुछ करना होगा। हम अपने परिवार में कुछ आदतें बदलकर भी अपनी धरती को सहेजने में मदद कर सकते हैं। सोचिए, मनुष्य केवल जीवनदायिनी ऑक्सीजन को छोड़कर जीवन के लिए उपयोगी समस्त वस्तुएं वस्तुएं खरीदता है। सत्तर वर्ष की आयु का व्यक्ति उतनी ऑक्सीजन का उपयोग कर लेता है जो पैंसठ वृक्ष अपने जीवन में देते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है, बिगड़ती व्यवस्था संभालें। देश के विभिन्न हिस्सों में ऑक्सीजन की किल्लत के बीच नासिक के एक अस्पताल में ऑक्सीजन के टैंक लीक होने से 24 कोरोना मरीजों की मौत बेहद दुखद है। इस यह हादसा चाहे जिन कारणों से हुआ हो, इससे यही पता चलता है कि अस्पताल व्यवस्था बनाए रखने में नाकाम हो रहे हैं। निसंदेह अस्पतालों में आपाधापी का माहौल है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि नासिक जैसी घटनाएं सामने आएं। यह भी ठीक नहीं है कि कई दिन बीत जाने के बाद भी ना तो ऑक्सीजन की कमी संबंधी शिकायतें दूर होने का नाम ले रही हैं और ना ही कुछ खास दवाओं की अनुपलब्धता का शोर थम रहा है। इस सबके बीच इस तरह की खबरें चिंता और निराशा बनाने का काम कर रही हैं कि कोरोना मरीजों को अस्पताल में बेड नहीं मिल रहे हैं। ऐसे मामलों की गिनती करना मुश्किल है जिसमें कोरोना मरीजों को यहाँ वहाँ भटकना पड़ा है। कुछ की तो मौत भी हो गई है। ऐसे मामले स्वतंत्र स्वास्थ्य तंत्र को दीन दशा प्रकट करने के साथ ही शासन प्रशासन के अपयश का कारण भी बन रहे हैं। तो ये एडिटोरियल पेज के तीन आर्टिकल थे। नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट है कि केयर रेटिंग्स ने घटाया विकास दर अनुमान। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच देश भर में आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हो रही हैं। कई राज्यों में आंशिक लॉकडाउन लगाया जा रहा है। इन परिस्थितियों को देखते हुए रेटिंग एजेंसी केयर रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर का अनुमान घटा दिया है। रेटिंग एजेंसी ने चालू वित्त वर्ष में दस दशमलव दो फीसदी की विकास दर का अनुमान जताया है। पहले यह अनुमान दस दशमलव सात से दस दशमलव नौ फीसदी था। महीने भर में कंपनी ने तीसरी बार अनुमानों में संशोधन किया है। केयर रेटिंग्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पिछले तीस दिनों में हालात बहुत तेजी से बदल रहे हैं। इसे देखते हुए अनुमानों में बदलाव किया गया है।
महाराष्ट्र में तेज संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने लॉकडाउन का ऐलान कर दिया है। अप्रैल के पहले हफ्ते से ही वहां आंशिक लॉकडाउन की स्थिति बनने लगी थी। आर्थिक गतिविधियों पर पाबंदी ने इन कदमों से अर्थव्यवस्था पर असर पड़ रहा है। नेक्स्ट है, वित्त मंत्री ने दिया उद्योग जगत को केंद्र के समर्थन का भरोसा। कोरोना से प्रभावित प्रभावित उद्योग जगत को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सरकारी समर्थन का भरोसा दिया है। उन्होंने उद्योग जगत से हालात का मूल्यांकन करने के लिए इंतजार और निगरानी यानी कि वेट एंड वॉच की नीति अपनाने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि महामारी को रोकने के लिए सरकार के उपायों से हमें सकारात्मक बदलाव की उम्मीद करनी चाहिए। सीतारमण ने कहा कि हम चाहते हैं कि उद्योग जगत इन परिस्थितियों पर बारीकी से नजर रखे। इस महामारी के खिलाफ लड़ाई में सरकार और उद्योग जगत साथ में है। उद्योग संगठन फिक्की के साथ वर्चुअल बैठक में सीतारमण ने कहा कि इस तिमाही के मूल्यांकन से पहले कुछ और दिन काफी सावधानी पूर्वक परिस्थितियों को भांप लें। उन्होंने कहा कि कोरोना की शुरुआत से ही हॉस्पिटैलिटी, उड्डयन, पर्यटन व होटल जैसे क्षेत्र बड़ी कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं, इसलिए सरकार ने emergency credit line guarantee scheme में इन सेक्टर को भी शामिल किया है। तो ये आज का यानी 22 अप्रैल 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।